Hello friends, welcome to Physics time. तो आज हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चंस करते हैं Electrostatics के। उससे पहले आप सबको पता ही होगा कि एडमिट कार्ड्स आ गए हैं, डाउनलोड कर लेना हरियाणा टेट वाली साइट से ही, जहाँ से आपने फॉर्म फिल किया था। और प्लीज़ अपने सेंटर्स भी बता देना कहाँ किसके आए हैं, क्योंकि कैथल वालों से तो शायद हो सकता है किसी ना किसी सेंटर पे मुलाकात भी हो जाए किसी से। सो लेट्स सी, हम फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक का। इसमें मैंने जो क्वेश्चंस रखे हैं वो इस टाइप के रखे हैं जो नॉर्मली papers में देखे जाते हैं, तो इनसे थोड़ा सा हमारे प्रैक्टिस हो जाएगी न्यूमेरिक, अ, फॉर्मूलाज की। सो, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें बोला है कि the electric flux from a cube of edge L is phi, कि किसी क्यूब में, अ, जिसकी लेंथ एल है एक साइड की, उसमें इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाई है। तो हमने क्या किया, उसकी एज को टू एल कर दिया और चार्ज जो है उसके अंदर उसे हाफ कर दिया, तो न्यू फ्लक्स बताना कितना होगा उसमें। सो, इसका सॉल्यूशन क्या है, जो फ्लक्स होता है बाय गॉस लॉ वो होता है charge enclosed by epsilon naught. तो पहले सपोज क्यू चार्ज एनक्लोज था, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट हो गया। उसके बाद न्यू फ्लक्स के लिए चार्ज कितना रह गया, हाफ क्यू बाय टू, तो ये हो गया क्यू बाय टू एप्सिलॉन नॉट। और फाइव से अगर हम इसे लें तो ये आ गया फाइव बाय टू, तो आंसर आ गया इसका फाइव बाय टू। यानी कि यहाँ पर बॉक्स की कितनी लेंथ है उसका कोई मैटर नहीं करता हमारे क्यूब की लेंथ का, ये मैटर करता है कि उसके अंदर चार्ज कितना है। मूविंग टू सेकंड क्वेश्चन, इसमें बोला है टू पार्टिकल्स हैं, एम मास है जिसका और टू एम है, उनके चार्जेस हैं दोनों के टू क्यू और टू क्यू। वो एक uniform magnetic uh, sorry electric field में रखे गए कैपिटल ई, और उन्हें थोड़ी देर मूव करने दिया गया फॉर सेम टाइम, दोनों सेम टाइम के लिए मूव करें तो उनकी काइनेटिक एनर्जी का रेशियो बताना है। अब काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए हमें वेलोसिटीज पता होनी चाहिए, इतना तो सबको पता है। तो वेलोसिटी निकालते हैं कैसे? सबसे पहले दोनों पार्टिकल्स के ऊपर फोर्स कितनी लगेगी। फोर्स क्या होती है, electric field into Q. Electric field कितना है ई, और दोनों के ऊपर चार्ज कितना है टू क्यू। तो एफ ए और एफ बी निकाल लिया हमने। उसके बाद हमें पता है एक्सेलरेशन क्या होती है, force by mass. First particle के लिए, ए पार्टिकल के लिए एक्सेलरेशन क्या आएगी, फोर्स कितनी है टू ई क्यू, मास कितना है टू एम, तो कितनी रहेगी ई क्यू बाय एम।
पार्टिकल बी के लिए एक्सेलरेशन कितनी होगी? Two E Q by M, क्योंकि उसका मास कितना है? एम है। नाउ दोनों सपोज टी टाइम के लिए मूव किए, दोनों सेम टाइम के लिए मूव किया, सपोज वो टाइम क्या है? स्मॉल टी, तो वेलोसिटी क्या हो गई? एक्सेलरेशन इनटू टाइम। आप वो वाला फॉर्मूला लगा रहे हो यहाँ पे, v is equal to U plus A T, where value of u is zero as particles are initially at rest. तो ए टी, ए हमने निकाला हुआ है, इसका कितना था? पार्टिकल फर्स्ट का ए का E Q T by M, T यहाँ पर लगा हुआ है। और वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी कितनी आ गई? E two E Q by M into T. अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो हमें पता चला V A is equal to is equal to, sorry यहाँ पर गड़बड़, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई कैलकुलेटिव, यहाँ पर आएगा ये काट देना, V B is equal to two V A, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर लेना, जो भी मिस्टेक हुई आगे फर्दर प्लीज ठीक कर लेना, ये वाली कैलकुलेशन मत लेके चलना। तो काइनेटिक एनर्जी कैसे निकलती है? हाफ एम वी स्क्वायर। तो फर्स्ट पार्टिकल का मास कितना है? एम, और सेकंड पार्टिकल का मास कितना है? टू एम। वी ए और वी बी, इन दोनों का रेशियो ले लेना, ये वाली कैलकुलेशन छोड़ देना, ये मिस्टेक हो गई है यहाँ पर, प्लीज सॉरी फॉर दैट। तो इसकी कैलकुलेशन सॉल्व कर लेना तो आपकी आ जाएगा आंसर। टू थर्ड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इन्होंने बोला है चार्ज क्यू है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है एक हाफ रिंग के ऊपर, थिन हाफ रिंग के ऊपर, जिसका रेडियस है आर। तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है उसके सेंटर पे। कैसे निकालेंगे? सपोज ये रिंग है हमारी हाफ, इसका ये सेंटर है, इस सेंटर पे हमने कोई, अ, सपोज पार्ट ले लिया ये पॉइंट, इस पॉइंट पे इसका इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ होगा? इधर डी ई, इसके दो कंपोनेंट्स हो जाएंगे डी ई वाई और X component, at an angle theta पे है ये। ये थोड़ी इतना सा एलिमेंट लिया हुआ है, इस पे डी क्यू है सपोज चार्ज, डी क्यू क्या आएगा? लैम्डा आर डी थीटा, क्योंकि इस आर्क की कितनी है लेंथ? आर डी थीटा। और लैम्डा क्या है यहाँ पे? Linear charge density. Linear charge density किसके इक्वल होता है? क्यू बाय, अ, लेंथ। लेंथ कितनी है इसकी हाफ रिंग की? पाई आर, सरकमफ्रेंस ले लेंगे इसका। अब यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है पॉइंट ओ पे वो कितना है? क्योंकि एक्स कंपोनेंट हमने इस रिंग को हाफ में डिवाइड कर दिया, ये पार्ट अलग ये पार्ट अलग। अब सपोज इस पॉइंट पे भी ले हम, तो उसका डी ई एक्स इधर आ जाएगा, तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, यानी हर एक पॉइंट अपोजिटली अपने एक्स वाले को कैंसिल करता जाएगा, लेकिन वाई वाला उसमें जुड़ता जाएगा। तो यह जो ये ओ पॉइंट है, सेंटर पॉइंट है, इस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो सिर्फ वाई कंपोनेंट का आएगा, एक्स वाले कैंसिल कर देंगे। तो ये कितना आ गया, टू डी ई वाई। टू क्यों लगाया, क्योंकि हमने बात की सिर्फ एक पार्ट की, पर हमें क्वेश्चन में पूछा दोनों पार्ट्स के लिए, तो टू लगा देंगे। नाउ वाई कंपोनेंट किसके इक्वल होता है, sine theta, D E sine theta. और डी ई की वैल्यू क्या आएगी, डी ई की वैल्यू होती है टू, टू का टू, और डी ई की वैल्यू क्या आएगी, ये डी क्यू है, sorry, D Q by four pi epsilon naught R square. ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होता है is equal to Q by four pi epsilon naught R square, वो लगा दिया इंटू साइन थीटा। अब हम ऊपर से डी क्यू की वैल्यू यहाँ से उतार के, ऊपर से उतार के पुट कर दी यहाँ पर। नाउ थीटा और साइन थीटा इसका कर दिया integration from zero to pi by two. हमने तो सिर्फ जीरो से पाई बाई टू का ही लिया है, इसी को डबल कर देंगे तो ये आ जाएगा, इसीलिए टू लगाया ना आगे, तो इसका इंटीग्रेशन ले लिया जीरो से पाई बाई टू, इसका इंटीग्रेशन क्या आता है वन, तो ये बच गया हमारे पास। लैम्डा की वैल्यू ऊपर से पुट कर दी जो हमने इक्वेशन ली थी वहां से, हमारे पास ई नॉट की वैल्यू आ गई दिस। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला है कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स है किसी सरफेस के अंदर है फाई वन और फाई टू। फाई वन अगर आ रहा है उसके अंदर, सपोज ये सरफेस है हमारा कोई, इसके अंदर अगर फाई वन एंटर कर रहा है तो फाई टू इसे लीव कर रहा है, ठीक है, तो उसके अंदर चार्ज बताना कितना होएगा। अब फ्लक्स कितना हुआ, या तो फ्लक्स होगा phi two minus phi one या होगा phi one minus phi two. ये डिपेंड कर रहा है कि आप पॉजिटिव कौन से फ्लक्स को ले रहे हो, दूसरा अपने आप नेगेटिव ही जाएगा क्योंकि दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है। तो क्वेश्चन में जो आपके ऑप्शंस है उसके अकॉर्डिंग देख लेना कौन से वाला आपको सूट करेगा। By Gauss law, Gauss law क्या कहता है, phi is equal to Q by epsilon naught. यहाँ से क्यू क्या जाएगा, phi into epsilon naught, phi हमने निकाल लिया। अब देख लो कौन सा क्वेश्चन आंसर में कौन सा है ऑप्शंस में, ये तीनों तो होंगे नहीं ऑब्वियसली, ये है phi two minus phi one, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। मूविंग टू नेक्स्ट, इसमें बोला है कि एक स्फीयर है जिसका रेडियस है स्मॉल आर और उसमें पोटेंशियल जो है उसे चार्ज किया गया कितने पोटेंशियल तक, कैपिटल वी तक। तो हमें क्या निकालना उसका outward pull per unit area. Pull का मतलब होता है फोर्स पर यूनिट एरिया यानी सरफेस एरिया। तो निकालते हैं, निकालना क्या है हमें, आउटवर्ड पुल, उसे पी से डिनोट कर दिया, वो क्या हुआ फोर्स बाय एरिया।
नाउ फोर्स क्या होती है? One by four pi epsilon naught Q square R square. Area क्या होएगा? स्फीयर का सरफेस एरिया कितना होता है? Four pi R square. Put कर दिया यहाँ पर। अब हमें सबकी वैल्यूज पता है बट क्यू की वैल्यू नहीं पता, तो क्यू की वैल्यू कहाँ से निकालेंगे? इसको इक्वेशन वन, अ, बना के छोड़ दो, क्यू की वैल्यू निकलेगी यहाँ से। पोटेंशियल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q by four pi epsilon naught R. एक तो फोर्स, एक इलेक्ट्रिक फील्ड, एक पोटेंशियल, इन तीनों का फॉर्मूला प्लस इनका आपस में इंटर रिलेशन याद रखना चाहिए। यहाँ से क्यू निकल गया, क्यू इक्वेशन वन में पुट कर दो, हमारे पास आ गया epsilon naught V square by R square. This is the answer. Question number six, ये भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है, आप कर सकते हो। इसमें बोला है कि एक चार्ज पार्टिकल है जिसका मास m है, उसका चार्ज है q, उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में पुट किया E में, उसकी काइनेटिक एनर्जी निकालनी है आफ्टर टाइम t। इजी है, काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। अभी हमने ऐसा क्वेश्चन किया था, तो उस वेलोसिटी को निकालने के लिए हमें चाहिए पहले फोर्स। फोर्स क्या होती है? Q into E। फिर निकालेंगे एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होती है? Q E by M। Then उसके बाद निकलेगी velocity after time t। Velocity के लिए फॉर्मूला लगेगा v is equal to u plus A T. Initially particle rest पे था तो u is equal to zero, a की वैल्यू ऊपर से पुट कर दो t, v निकल गया। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? Half m v square, half m हो गया, v की वैल्यू पुट कर दो तो आगे इक्वेशन दिस। इजी था सॉल्व करना, बट हमें एक बार तरीका पता होना चाहिए, इसलिए ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। आपको एक बार पता चल जाएगा क्वेश्चन देख के कि उसे सॉल्व किस वे से करना है। Moving to next question, this is also important question. इसमें बोला है कि तीन चार्ज है, Q, capital Q, plus Q and plus Q, तीनों जो है राइट एंगल ट्रायंगल पे रखे हैं और वो राइट एंगल ट्रायंगल आइसोसेलेस है, मतलब ये भी ए है उसकी साइड, ये भी ए है। तो हमें कैपिटल क्यू निकालना है कब? जब इस पूरे सिस्टम की, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी जीरो हो जाए, यानी कि उसकी, अ, यू जीरो हो जाए, पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाए। अब देखो जो यू है उसका फॉर्मूला क्या होता है? K Q one Q two by R. K क्या होता है? One by four pi epsilon naught. जरूरत नहीं है पुट करने की, तो के ही लिखो उसे। अब पूरे सिस्टम की एनर्जी कैसे होगी? इन दोनों की एनर्जी प्लस इन दोनों की एनर्जी प्लस इन दोनों की एनर्जी, पुट करते रहो। अब इन दोनों की एनर्जी कितनी होगी? K capital Q small Q by A, ये होगी इसकी एनर्जी। इन दोनों की एनर्जी कितनी होगी? Q square K Q square by A.
और इन दोनों की एनर्जी कितनी होगी? R, capital Q, Q by R. R की वैल्यू निकाल लो यहाँ बाय पाइथागोरस थ्योरम, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी? रूट ए, और तीनों को ऐड करके जीरो के इक्वल पुट कर दो। यहाँ के, ए और स्मॉल क्यू कॉमन है, वो बाहर निकाल दो, बच गया ये जीरो के इक्वल। तो यहाँ से क्यू की, कैपिटल क्यू की value in the form of small Q solve कर लो। ये इक्वेशन हो गई, यहाँ, यहाँ तक आ गया। अब अगर आप ये देखो तो ये पूरे ऑप्शंस में है ही नहीं चारों में कहीं, लेकिन अगर हम ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करें तो ये आ जाता है, एंड ये हमारे ऑप्शन में है। So this is the answer. तो थोड़ा सा मोल्ड भी करना सीख लेना आंसर को, हो सकता है किसी से मल्टीप्लाई डिवाइड करके आंसर लिखा हो। So moving to last question, ये क्वेश्चन भी आपके previous year में आया हुआ है, तो एक बार इसको रिवाइज कर लेने में कोई बुराई नहीं है। इसमें बोला है कि आपके पास बहुत सारे कैपेसिटर्स पड़े हैं, लेकिन सारे के कप-, सारे कैपेसिटर्स हैं टेन माइक्रोफैरेड और टू हंड्रेड वोल्ट के। अब हमें एक कैपेसिटर, एक सर्किट बनाना है, एक डिजाइन बनाना है कैपेसिटर, जिसका कैपेसिटेंस तो हो टेन माइक्रोफैरेड, लेकिन उसकी जो वोल्टेज हो seven hundred micro, sorry, seven hundred volt हो। ऐसे कैपेसिटर कैसे बनाएँगे अब हम? अब हमें ये तो पता है कि सेवन हंड्रेड बनाने के लिए क्या करेंगे, चार कैपेसिटर्स को ऐड कर देंगे। ऐसे जो चार कैपेसिटर्स हैं उन्हें सीरीज में लगा देंगे आपस में इस तरह। अब जो ये नया ए बी वाला बन गया, ये इसकी जो है वोल्ट पोटेंशियल कितना हो गया, एट हंड्रेड वोल्ट, यानी ये सेवन हंड्रेड वाले को तो सपोर्ट करेगा ही करेगा ना, ऑब्वियस है। और इसका कैपेसिटेंस कितना हो गया फिर, टेन बाई फोर माइक्रोफैरेड। इसका मतलब हमने पोटेंशियल तो ले ली लेकिन हमारा कैपेसिटेंस नहीं आ पाया। अब कैपेसिटेंस लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें टोटल कैपेसिटेंस चाहिए टेन माइक्रोफैरेड का। अभी हमारे पास एक सर्किट में कितना है, टेन बाई फोर का। तो हमें ऐसे ऐसे कितने सर्किट्स लगाने पड़ेंगे पैरेलल में ताकि हमारा जो कैपेसिटेंस है टेन बन जाए। उसके लिए फॉर्मूला होता है, आपको पता है, C is equal to N C dash. तो यहाँ पे एन की वैल्यू आ गई चार, यानी ऐसे ऐसे चार सर्किट्स लगाने पड़ेंगे। और एक सर्किट के अंदर कितने कैपेसिटर लगाए हुए थे पहले हमने, चार, तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन। यहाँ पर पूछा कितना है कि कितने कैपेसिटर चाहिएंगे, सोलह कैपेसिटर चाहिएंगे। ये एक पैटर्न है क्वेश्चन सॉल्व करने का, इसी पैटर्न से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, तो मेक श्योर कि ये आपका गलत ना हो। आप सीख लो इस चीज़ को एक बार। तो, अ, इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो आने की प्रोबेबिलिटी होती है, बट htet का ऐसा कोई स्पेसिफिक पैटर्न नहीं है कि वहीं से क्वेश्चंस आएँगे। तो जितने क्वेश्चंस मिले जस्ट प्रैक्टिस देम, प्रैक्टिस करते रहो। एंड प्लीज़ अगर थोड़ा बहुत कोई मिस्टेक हो जाए देन उसे खुद क्लियर कर लिया करो इसमें से, इट्स ओके। मतलब उस तरह मिस्टेक्स निकालने का कोई, अ, बेनिफिट नहीं है मेरी मिस्टेक्स निकालने का। तो आई होप आप मिस्टेक्स को थोड़ा सा इग्नोर कर सकें एंड जो मैं आपको कंटेंट मटेरियल प्रोवाइड कर रही हूँ आप उसे अप्रिशिएट करें। And if you like the video please subscribe the channel and share the video and thank you.